आज हम लोग आपकी कक्षा बारह में कवि गजानन माधव मुक्तिबोध जी द्वारा रचित कविता मुझे कदम-कदम पर, मुझे कदम-कदम पर, आज हम लोग इसके तीसरे पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या और काव्य-सौन्दर्य लिखना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हुए हैं, जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले हम लोग इन सभी शब्दों पर एक नज़र डालेंगे और यदि इनमें से किसी का भी अर्थ कठिन होगा तो पहले हम लोग उसका सरल अर्थ देखेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। कहानियाँ, देखिए इसका एक अर्थ तो यही हुआ कहानियाँ, और दूसरा इसका अर्थ हुआ विषय, या आप विकल्प भी कह सकते हैं, चाहे विषय कह के व्याख्या कर लीजिए, चाहे विकल्प कह के, ठीक है। लेकर सरल है और ये भी सरल है। मुझको, कवि स्वयं के लिए कह रहे हैं मुझको। कुछ देकर, देखिए कुछ देकर के यहाँ पे मतलब है कि कुछ विकल्प देकर या कुछ विषय देकर, ठीक है। ये चौराहे फैलते, देखिए फैलते का मतलब है कि विस्तृत हो जाते हैं। ये जो चौराहे हैं मुझे और ढेर सारा विकल्प दे देते हैं, फैलते हैं मतलब और विकल्प दे देते हैं। जहाँ जरा खड़ा होकर, सभी शब्द सरल हैं। बातें कुछ करता हूँ, देखिए बातें कुछ करता हूँ इसका मतलब है कि मैं उन विषयों पर, उन, उन विकल्पों पे विचार करने लगता हूँ, सोचने लगता हूँ। बातें कुछ करता हूँ मतलब कि जो चौराहों ने विकल्प दिया है उनके बारे में मैं सोचने लगता हूँ, विचार करने लगता हूँ। उपन्यास मिल जाते हैं, सभी शब्द सरल हैं। देखिए उपन्यास एक अर्थ तो यही हुआ और दूसरा इसका अर्थ है कि नया विकल्प, विकल्प, ठीक है। दुख की कथाएँ सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। तरह तरह की, तरह तरह की मतलब विभिन्न प्रकार की। शिकायतें सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। अहंकार सरल है, अहंकार घमंड आप जानते हैं। विश्लेषण, देखिए विश्लेषण का मतलब होता है जांच पड़ताल करना, उसका विश्लेषण करना। आप विश्लेषण कह के भी व्याख्या कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चारित्रिक आख्यान, देखिए आख्यान माने होता है कहानियाँ या किस्से, चारित्रिक मतलब चरित्र की, चारित्रिक कहानियाँ, चारित्रिक किस्से, ठीक है।
जमाने के, जमाने के मतलब संसार के, जमाने के मतलब संसार के। जानदार, देखिए जानदार सरल शब्द है, आप प्रयोग करते हैं कि वो चीज़ बहुत ही जानदार है, वो सर बहुत जानदार पढ़ाते हैं, तो यानी आप कह सकते हैं कि एक से बढ़कर एक, एक से बढ़कर एक। सूरे व आयतें, देखिए सूरे व आयतें इनको हम ऐसा कह सकते हैं कि जो पवित्र ग्रंथ कुरान है उसमें कुछ जो बातें कही गई हैं, अच्छी और पवित्र बातें कही गई हैं, वो सूरह और आयतों के अंतर्गत ही कही गई हैं। तो हम लोग कुछ, अ, पवित्र और महान बातें, अच्छी बातें कह के व्याख्या कर लेंगे। सुनने को मिलती हैं, ठीक है। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं। तो आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित मुझे कदम कदम पर शीर्षक कविता से उद्धृत है। इसके रचयिता गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं। यह पद्यांश उनके प्रसिद्ध काव्य संग्रह चांद का मुंह टेढ़ा है में संग्रहित है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग लिख लेते हैं। तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश के माध्यम से कवि ने स्पष्ट किया है कि जीवन में समस्या केवल अभाव की ही नहीं है, अपितु उपयुक्त चुनाव की भी है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, कहानियाँ लेकर और मुझको कुछ देकर ये चौराहे फैलते। प्रस्तुत पद्यांश में कवि मुक्तिबोध जी कहते हैं कि मैं कुछ, अब आ जाइए पद्यांश पर, मैं कुछ कहानियाँ लेकर, इसको और स्पष्ट करने के लिए थोड़ा सा और अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिए। मैं कुछ कहानियाँ लेकर अर्थात विकल्पों का चयन करके जीवन की गति को विस्तार देना चाहता हूँ, तभी, फिर आ जाइए लाइन पर, तभी ये चौराहे मुझको कुछ और विकल्प देकर विस्तृत हो जाते हैं, फैलते विस्तृत हो जाते हैं। पूर्ण विराम लगाएंगे और थोड़ा सा और लिखेंगे। क्या लिखेंगे, ध्यान से सुनिए।
विस्तृत हो जाते हैं और मेरे सामने चयन की समस्या खड़ी हो जाती है कि मैं किस कथानक का चुनाव करके अपने जीवन को गति प्रदान करूँ। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से दोनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं, लेकिन पहले इन दोनों लाइन का भाव आप मेरे शब्दों में सुन लीजिए, व्याख्या बहुत आसान हो जाएगी। देखिए, इन दोनों लाइन में कवि ये कह रहे हैं कि मैं कुछ कहानियाँ लेकर, यानी कुछ विकल्पों का चयन करके उस पर काम करना चाहता हूँ, उनको लिखना चाहता हूँ, तभी ये जो चौराहे हैं ये फैल जाते हैं, विस्तृत हो जाते हैं, यानी मुझे ढेर सारा विकल्प दे देते हैं, मेरे सामने बहुत सारे विषय आ जाते हैं। और कवि कहते हैं कि मैं परेशान हो जाता हूँ कि अब मैं किस विषय पर काम करूँ, किस विषय को लेकर के मैं अपने जीवन को गति प्रदान करूँ। तो यही बात कवि कह रहे हैं, लेकिन कैसे कह रहे हैं, चलिए लाइन के माध्यम से एक बार फिर से सीखते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप हमेशा की तरह व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, एक बार फिर ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि मुक्तिबोध जी कहते हैं कि मैं कुछ, अब आ जाइए पद्यांश पर, मैं कुछ कहानियाँ लेकर अर्थात विकल्पों का चयन करके जीवन की गति को विस्तार देना चाहता हूँ, तभी ये चौराहे मुझे कुछ और विकल्प देकर विस्तृत हो जाते हैं और मेरे सामने चयन की समस्या खड़ी हो जाती है कि मैं किस कथानक का चुनाव करके अपने जीवन को गति प्रदान करूँ। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे कवि कहते हैं, जहाँ जरा खड़ा होकर बातें कुछ करता हूँ उपन्यास मिल जाते। आगे कवि कहते हैं, मैं जहाँ थोड़ा सा खड़ा होकर इन विकल्पों पर कुछ विचार करने लगता हूँ, बातें कुछ करता हूँ, इन विकल्पों पर विचार करने लगता हूँ, तभी मुझे नया विषय उपन्यास मिल जाता है। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से इन दोनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं, लेकिन पहले इन दोनों लाइन का भाव आप मेरे शब्दों में सुन लीजिए।
देखिए, इन दोनों लाइन में कवि ये कह रहे हैं कि मैं जहाँ पर थोड़ा सा खड़ा होकर के इन विकल्पों के बारे में जो ये फैलते हुए चौराहों ने ढेर सारा विकल्प दे दिया है, जब मैं इन इन विकल्पों पर विचार करने लगता हूँ कि मुझे कौन सा विषय चुनना है, तभी मुझे एक नया विषय उपन्यास मिल जाता है। ठीक है, बस यही बात कवि कह रहे हैं। कैसे कह रहे हैं, चलिए लाइन के माध्यम से फिर से देखते हैं। बहुत ही सरल है, बस आप ध्यान से सुनिए। तो कवि कहते हैं, मैं जहाँ थोड़ा सा, चाहे जरा कहिए चाहे थोड़ा सा, मैं जहाँ थोड़ा सा खड़ा होकर इन विकल्पों के बारे में विचार करने लगता हूँ, तभी मुझे नया विकल्प उपन्यास मिल जाता है। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं। आगे कवि कहते हैं, दुख की कथाएं, तरह तरह की शिकायतें, अहंकार विश्लेषण, चारित्रिक आख्यान, जमाने के जानदार सूरे व आयतें सुनने को मिलती हैं। कवि आगे कहते हैं, जब मैं इस नए विकल्प उपन्यास का चयन करता हूँ, जब मैं इस नए विकल्प उपन्यास का चयन करता हूँ, तो कुछ में दुख की कथाएँ, कुछ में तरह तरह की शिकायतें, कामा है तो कामा लगाते जाएंगे, कुछ में अहंकार का विश्लेषण, या आप कह सकते हैं अहंकार की जांच पड़ताल, जो आपको अच्छा लगे, अहंकार का विश्लेषण, कुछ में चारित्रिक कहानियाँ, आख्यान माने कहानियाँ, कुछ में चारित्रिक कहानियाँ, और कुछ में संसार के, जमाने के संसार के, और कुछ में संसार के एक से बढ़कर एक, जानदार माने एक से बढ़कर एक उत्तम उपदेश और पवित्र वाक्य, सूर्य व आयते उत्तम उपदेश और पवित्र वाक्य सुनने को मिलते हैं। और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से इन तीनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, जब मैं इस नए विषय उपन्यास का चयन करता हूँ, तब कुछ में दुख की कथाएं, कुछ में तरह तरह की शिकायतें, कुछ में अहंकार का विश्लेषण, कुछ में चारित्रिक कहानियाँ और कुछ में संसार के एक से बढ़कर एक उत्तम उपदेश और पवित्र वाक्य सुनने को मिलते हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए थोड़ा सा इसका काव्य-सौन्दर्य भी देख लेते हैं। तो देखिए, यदि हम लोग इस पद्यांश में रस की बात करें तो इसमें शांत रस है। छंद देखा जाए तो मुक्तक है। यदि अलंकार की बात करें तो इसमें रूपक और पुनरुक्ति प्रकाश ये दो मुख्य अलंकार हैं। भाषा इस पद्यांश की उर्दू मिश्रित सहज सरल खड़ी बोली है। आपने सूर्य आयतें शब्द देखा है तो उर्दू मिश्रित सहज सरल खड़ी बोली। शैली इसकी लाक्षणिक और प्रतीकात्मक है।
गुण इसमें प्रसाद है और शब्द शक्ति इसमें लक्षणा है।